लीजिए सुनिए दुक्खम सुक्खम का पांचवा अध्याय। लेखिका ममता कालिया। दोपहर भर इंदु घर में दोनों बच्चियों के साथ अकेली छूट जाती थी। थोड़ी देर वह ब्लैकी एंड सन्स की गोल्डन रीडर पढ़ने की कोशिश करती, जो पति ने उसे अंग्रेजी के अक्षर ज्ञान के लिए दी थी। जल्द ही उसके हाथ से किताब लुढ़क जाती और आंख लग जाती। बेबी तो शुरू की शैतान थी, मुन्नी की भी चंचलता बढ़ने लगी थी। दोनों की चिल्लपों में इंदु चैन से कभी सो ना पाती, शाम को झुंझलाई रहती। लोहे वालों की बहू उमा और इंदु में अच्छी दोस्ती थी। उमा के बच्चे थोड़े बड़े हो चुके थे और उनका दाखिला स्कूल में हो चुका था। कभी कभी वह दोपहर को आ जाती और दोनों सहेलियां स्वेटर बुनते हुए अपना सुख दुख भी उधेड़ बुन लेती। एक दिन उमा आई तो देखा इंदु और मुन्नी सोई पड़ी और बेबी बाहर गली में दौड़ रही है। उमा उंगली पकड़कर उसे अंदर लाई। स्वेटर की सिलाई से इंदु का कान गुदगुदाकर उसने उठाया। इंदु उठने लगी तो देखा कि सोए साथ सोई मुन्नी ने दस्त कर दिए। ना सिर्फ खुद को बल्कि उसे भी लिबेड़ दिया। मुन्नी को बाहों से पकड़कर इंदु आंगन के नल पर लपकी, जिसके नीचे पानी का टब भरा रखा था। वह टब से पानी लेकर मुन्नी को साफ करने लगी कि तभी मुन्नी उसके हाथ से छूटकर पानी में गिर गई। उमा दौड़ी आई, उसने बच्ची को टब से निकाला, लेकिन तब तक वह कुछ पानी गटक चुकी थी। यकायक वह चुप हो गई। इंदु में घबराहट होने लगी, वह रोने लगी। उमा ने बच्ची को उलटकर उसकी पीठ दबा दबा कर उसका पानी निकाला, फिर उसकी छाती पर मालिश की और कान मसल मसल कर, मसल कर उसे सचेत किया। कुछ मिनटों बाद जब वह बुक्का फाड़कर रोई तो इंदु और उमा की जान में जान आई। वे आपस में लिपट गई। तुम तो बच्चे पालने में एक्सपर्ट हो गई हो, इंदु ने कहा। हाँ, सिर पर पड़ती है तो सब सीखना पड़ता है, उमा ने कहा। मेरे से ये चिल्लोबो संभलती ही नहीं, ऊपर से घर का कुल काम। अरे अभी क्या है, अभी तो तुम निठल्ली हो, जब वो घर आ जाएंगे तब देखना कैसी मुश्किल होगी। जानकर भी अनजान बनकर इंदु ने कहा, और क्या मुश्किल? अरे वो बुलाएंगे से इस पर, तब ये दोनों राजकुमारियां दीदे फाड़ कर बैठी रहेंगी, सो के ना देना। तो तुम क्या करती हो? और क्या करे, थोड़ी सी अफीम दूध में चटा देती हूँ, मजे से धूप चढ़े तक सोते रहते हैं दोनों बच्चे। इंदु डर से सन्न हो गई। हाय राम, अफीम में तो नशा होता है। राई बराबर देती हूँ, यही कहते हैं उमा दे दे, नहीं तो सोना मुहाल हो जाएगा। मैं तो कभी ना दूँ, आने दे भाई साहब को, तब देखूंगी। उमा ने तय किया कि अब की होली पर इंदु बच्चों के साथ उसके घर आए। इंदु के दब्बू स्वभाव के ने कई बहाने ढूंढे, पर उमा के आगे उसकी एक न चली। बाद में इंदु को भी लगा कि उसे भी घर से निकलना चाहिए। दादाजी पूरा दिन दुकान पर मन लगा लेते हैं। जी जी भग्गो चरखा तकली के नाम पर निकल लेती हैं, एक वही रह जाती है घर घुसरी। फिर कभी मोहन भी होली पर नहीं आना था। होली के रोज इंदु ने सुबह सुबह ही गुजिया दही बड़े बना डाले और जीजी से कहा, हमें तो उमा के यहाँ जाना है।
जीजी बोली, तीज त्योहार पर घर बैठना चाहिए, कोई आए जाए तो कैसा लगेगा? मैं तो रोज बैठी रहती हूँ, आज तो मैं जरूर जाऊंगी, इंदु बोली। सास ने समझाया कि इस छोटी ननद को साथ लिए जा। इंदु पर अपनी सहेली से मिलने के चाव में दोनों बेटियों को लेकर अकेली चल पड़ी। होली दरवाजे से बाएं हाथ की गली में पांचवा मकान था उमा का। उमा और उसके परिवार वालों ने इंदु का बड़ा स्वागत किया। उसके पति दीपक बाबू ने बेबी को गोद में ले लिया और बोले, तेरे दोस्त ऊपर हैं, चल तुझे ले चलो। बेबी अनजान हाथों में ठुनकने लगी। उमा बोली, चलो सब ऊपर चलते हैं। ऊपर के कमरे में होली के व्यंजन सजे हुए थे। बीच वाली मेज पर हरे रंग की बर्फी, गुजिया, दही बड़े, कांजी के बड़े और ठंडाई भरा जग रखा था। पहले रंग लगाने का कार्यक्रम चला। इंदु ने पहले ही कह दिया, देखो सूखा रंग खेलो, नहीं तो जीजी दादाजी चिल्लाएंगे। दीपक बाबू बोले, धुलंडी तो कल है, आज तो सूखा ही चलेगा। उमा और दीपक ने खूब इसरार कर करके इंदु को काफी खिला डाला। इंदु ने हरे रंग की बर्फी देखकर गर्दन हिलाई। भाई साहब, यह मैं नहीं खाऊंगी, इसमें तो भांग पड़ी लगे है। अरे नहीं रे, पिस्ते की बर्फी है। दीपक और उमा ने एक साथ कहा। ठंडाई वाकई में ठंडी और मीठी थी। एक घूंट भरकर इंदु ने कहा, इसमें भांग तो नहीं घोटी? जी बिल्कुल नहीं। उमा ने सिर हिला दिया। इंदु को घर से निकलकर अच्छा लग रहा था। बच्चे भी आपस में मगन थे। मुन्नी पास के तखत पर सो रही थी। वह ठंडाई का ग्लास गटागट पी गई। उमा ने बड़े प्यार से उसका ग्लास फिर भर दिया। बेसिर पैर की गप्पों में कब सूरज छिप गया किसी को पता नहीं चला। अब इंदु को घर की सुधाई। उमा बोली, ये जाकर कह देंगे तुम्हारे घर, आज यहीं रह जाओ। इंदु घबरा गई। नहीं जीजी, तो मेरी जान ही निकाल देगी, मैं तो अभाल जाऊंगी। उमा दंपत्ति रोकते रह गए, पर इंदु मुन्नी को गोद में ले बेबी की उंगली से थाम तेज कदमों से चल पड़ी। थोड़ी देर में इंदु को लगने लगा जैसे वह हवा पे पांव रखती हुई चल रही है। वह और तेज चलने लगी। बेबी बार बार पिछड़ रही थी। गली में एक दुकान के थोड़े पर इंदु रुकी, फिर वह लगभग भागती हुई गली पार करके घर पहुंच गई। सास उसकी हालत देखकर समझ गई कि कहीं से इंदु भांग का लोटा चढ़ाकर आई है। जीजी ने बहू को नींबू चटाया और पूछा, बेबी मुन्नी कहाँ है? बेबी मुन्नी? इंदु ने ताली बजाकर कहा, फिर हंसती ही रही। बेबी मुन्नी? जीजी बोली, उमा के घर सुलाई क्या? उमा? नहीं नहीं, इंदु कहे और हंसना शुरू कर दिया। विद्यावती ने पड़ोसी के छोरे को उमा के घर दौड़ाया कि जाकर देख बच्चे कहाँ हैं। थोड़ी देर में छोरा लौटा, बोला, बहन जी कह रही हैं बच्चे तो भाभी जी के साथ ही गए थे। जीजी घबराकर रोने लगी। इंदु तंद्रा में थी। सास ने उसकी कोठरी का दरवाजा उड़क दिया। बड़ी दौड़ धूप मच गई। सारे बाजार में शोर हो गया, लाला नत्थीमल की पोतियां हराए गई हैं। होली दरवाजे के बाहर कद बाजार उस दिन खुला हुआ था। लोग अभी भी अबीर, गुलाल और टेसू के फूल खरीद रहे थे। हलवाइयों की दुकानें आगे तक सजी थी। बहुत से मनचले रंगदार टोपी पहने, हाथ में पिचकारी लिए गलियों में आ जा रहे थे। उन तक भी शोर पहुंचा, लाला नत्थीमल की दो दो पोतियां हराए गई हैं। मनचले भांग चढ़ाए हुए थे, लेकिन सुरूर अभी नहीं हुआ था। उनमें से एक ने कहा, करीब दो घंटे पहले मैंने देखी थी छोरियां।
लाला जी का मुनीम छिद्दू वहीं हर दुकान वाले से पूछताछ कर रहा था। उसने लपक कर लड़के की बांह पकड़ी। कहाँ देखी थी? लड़के ने एक दुकान के चौतारे पर इशारा किया। प्रमाण स्वरूप उसने कहा, बड़ी वाली लाल फ्रॉक पहनी थी जाने। हाँ हाँ, छिद्दू ने कहा और लड़के समेत उस दुकान पर पहुंच गए। दुकानदार पप्पू बोला, हम तो अभाल आए हैं, दुकान पे सुबह से मुन्ना था, तभी मुन्ना की ढूंढ बची। मुन्ना दुकान से छूटकर होली में मस्ती रसंगी साथियों के साथ कहीं निकल गए। एक और लड़के ने कहा, एक आदमी दोनों छोरियों को गोदी उठाकर ले गया था कि इनकी मैया बुला रही है। लाला नत्थीमल ने खबर सुनी तो सन्न रह गए। मनी मन पत्नी को गाली देते हुए अपनी कमीज झाड़कर उठे। सवेरे से बैठे बैठे उनके घुटने अकड़ गए थे। छिद्दू तो खुद बेबी मुन्नी को ढूंढने में लगा हुआ था। उन्होंने बेमन से अपने मजदूर सियाराम से दुकान बढ़ाने और चाबी घर लाने को कहा। जब तक लाला नत्थीराम बाजार की तरफ पहुंचे, बाजार में शोर था। कंसटीला होकर आए छोरे बता रहे थे, वहां से रोबे की आवाज आ रही है। होली दरवाजे के बाहर कंस टीले पर लोग लपके, सबके आगे रंगी और उसके साथी थे। उन्होंने देखा जमीन पर दोनों बच्चियां लोट लोट कर रो रही हैं। उनके पास एक दोने में थोड़ी सी जलेबी रखी हुई है। हे बंसी वाले की जय, होलिका मैया की जय, बोलते हुए लड़के लपक कर बेबी मुन्नी को उठा लाए। पीछे पीछे लाला नत्थीमल और छिद्दू भी आ गए। दादाजी ने बेबी को घपची में भरकर खूब प्यार किया। कहाँ चली गई थी तूरे बता। छिद्दू ने मुन्नी को गोद में उठा लिया। दिन के इस वक्त छोरियां कंस टीला कैसे पहुंची, ये न रास्ता जाने न चल पाए। बाजार में इसी पर विचार विमर्श होने लगा। लाला नत्थीमल ने सेर भर कलाकंद बंधवाए और घर की तरफ लपक लिए। छिद्दू की गोदी से उतरते बेबी दादा दादी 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 कहती विद्यावती से चिपक गई। घर घर में शाम को चूल्हा नहीं जला था। इंदु सोई पड़ी थी। भग्गो जीजी से डांट खाकर एक तरफ पड़ी थी। जीजी का अपना मन तड़फड़ पड़ा था। पंजे का घाव चस चस करने लगा। उसी पर झुकी हुई वह प्रार्थना की शिल्प में बुदबुदा रही थी, हे बंसीवारे रखियो लाज। बेबी का गुलगुला बोझ बदन पर पड़ा तो जीजी विहलता में रो पड़ी। अरे मेरी लाडो, कहाँ गई थी इतनी तू अबेर? ये छिद्दू इधर आ, कहाँ मिली छोरी मोए बता। तब तक नत्थी मल मुन्नी को लेकर अंदर आए। उन्होंने विद्यावती की गोद में बच्ची को डालकर प्रेम से कहा, लो संभालो अपनी नतनिया, नगर ढिंडोरा पीट के पाई है। भगवती बेबी को उठाकर नाचने लगी। बेबी मिल गई, आह, मुन्नी मिल गई, आह। खुशी के मारे सबकी आंखों से आंसू बह रहे थे, गला भरा रहा था। नत्थीमल बोले, मैंने तो बाजार में सुनी कि कलेजा धक से रह गया। हे भगवान, कभी को कौन मुंह दिखाओगो। मैंने कही, चल भाई छिद्दू छोड़ दुकान को, जिसने जो बतायो सोई कियो, जहां कहा वहां तेरा। अरे बहू का है बुलावा। नत्थीमल हाथ पैर धोकर कपड़े बदलने लगे। उधर बेबी और भगवती ने झझोड़ कर शोर मचाकर इन्दु को जगा दिया। भग्गो बोली, भाभी दादाजी बड़ी मुश्किल से पाए हैं बेबी मुन्नी को, इन्हें छाती से चिपका कर प्यार तो कर लो। इन्दु पर अब रोने का दौरा पड़ा था। जोर जोर से हाय हाय करती रोने लगी।
विद्यावती ने अंदर आकर घुड़का, चुप नौटंकी करने का जरूरत ना है, आवाज ना निकले अब। मुन्नी दूध के लिए मचल रही थी, उसे इन्दु की गोदी में दिया गया। बहू की हालत से बेखबर नत्थीमल यही बतलाने लगे कि बाजार में वे छोरे ना मिले होते तो बेबी मुन्नी मिलती थोड़ी। अरे कौन थे वो छोरे? विद्यावती ने पूछा। होंगे कोई होली के हुरियार रहे, नत्थीमल ने लापरवाही से कहा। वे कलाकंद के ऊपर कागज और सूत निकाल रहे थे। उन्होंने सबके हाथ में कलाकंद की कतली रखी। प्रभु की लीला गाओ, जो कुछ ऊंच नीच हो जात तो अपना कभी को कौन जवाब देतो। भग्गो ने कहा, दादाजी लौंग लता लाते हर बार कलाकंद ही लाते हो। सच्ची भग्गो, मोए कलाकंद इतो भायो है, मैं सोचूं अपने पलंग पे कलाकंद की बिछात करवा लूं, इधर करवट लूं और इधर बुड़क मारूं, उधर करवट लूं उधर बुड़का मारूं। पोतियों से के मिल जाने की खुशी में अपना विजय उल्लास भी शामिल कर लाला नत्थीमल इस समय शत प्रतिशत प्रसन्न आदमी थे। लेकिन विद्यावती के दिमाग पर उनका आलोचक सवार था। उन्होंने फिर पति से सवाल किया, दुल्हंडी तो कल है, हुरियार कहाँ से आए गए? अब लाला नत्थीमल को याद आया, नहीं मैं भूल गया, पप्पू की दुकान पर एक और छोरे ने बताया है, तभी लोग कंसटीले की तरफ भेजो। मैं कहूँ जो एक होती तो वो आदमी लेकर भाग गए हो तो दो छोरियां दोनों मरखन्नी, उससे नहीं संभव है। विद्यावती के दिमाग में गांठ पड़ गई, कई छोरों ने देखी हैं छोरियां, इसका मतलब बहू सीधी घर आने की बजाय गली मोहल्ले में हंसती बोलती आई है। हे बंसीवारे, इस घर की पत तो अब तुम्हारे ही हाथ है। इतनी देर में भग्गो ने ब्यालू बना ली थी। पिता ने खाने को मना कर दिया, वे तो कलाकंद खाकर ही तृप्त हो गए थे। बीसवीं सदी के प्रथम में हर मनुष्य के अंदर जड़ता और जागरूकता का घमासान मचा रहता था। स्त्रियों के अंदर और भी ज्यादा, क्योंकि उस वक्त उन्हें शिक्षित करने वाली संस्थाएं कम और बंधित करने वाली अधिक थी। दोनों नतनियां सही सलामत आ गई। लाला जी उस तरह नहीं चिल्लाए जिस तरह वह घर गृहस्थी की छोटी मोटी गड़बड़ियों को देखकर चिल्लाते थे। बहू अगले दिन पुरानी चाल से चौका संभालने लग गई। फिर भी विद्यावती के दिमाग में बड़ी खलबली मची थी। इंदु अकेली यहाँ से निकली, अकेली वहां से पलटी। बीच में का भवा कि नहीं इसकी कौन सुनवाई। आखिर छोरियां छोड़ी तो कहाँ और मिली कहाँ जाकर, कोई को खबर नहीं सिवाय दो एक शौहदों और हुरियारों के। उन्हें लगा बहू के पांव भटक रहे हैं, लड़का पास नहीं करे तो क्या करे। ये ऐसी आशंकाएं थी जो ना तो वे कमला बहन से कह सकती थी ना रामों से। विद्यावती इंदु के रस रूप से भरी टलमल देही देखती और हैरान होती कि बहू अपनी भूख प्यास कैसे संभाल रही है। उन्हें अपने बेटे पर खींच उठती जो सुख चैन की जिंदगी पे लात मार बीए एमए की चक्करदारी सीढ़ियों में अपनी नींद फना कर रहा था।
अपने सिर पर पड़ी जिम्मेदारी के लिए उन्हें बड़ा अस्वीकार बोध होता। जिसकी चीज वह जाने, हम कहाँ तक चौकीदारी करें। उन्हें लगा लगता दो बेटियां तो पार लग गई, तीसरी भगवती की फिक्र भी उन्हें रहती। उन्होंने खोद खोद कर बहू से पूछा, इंदु बेटी जरा याद तो कर, तो किसे दे आई थी बच्चे? इंदु अब पूरे होश में रहती। वह कहती, किसी को नहीं, अपनी जान में दोनों को आपके धोरे तो लाई थी। वे फिर कहती, पप्पू हलवाई का चौतरा पड़ा था बीच में। इंदु, हम कोई पप्पू पप्पू को ना जानो है, हम घर से निकली और घर में आकर बस। विद्यावती ने अब दोपहर को निकलना कम कर दिया। वे भग्गो और बेबी की मदद से कभी आम पापड़ सुखाती और कभी अदरक पाचक चूर्ण बनाती। ऊपर ऊपर से विद्यावती अपने घर में व्यस्त रह रखती, लेकिन समय उनके अंदर करवट लेने लगा था। सुबह के वक्त वे आंगन में तख्त फैलाकर अखबार बड़े ध्यान से पढ़ती, खासकर महात्मा गांधी और कांग्रेस की खबरें। अगर अखबार में महात्मा जी के गिरफ्तार होने की खबर होती, विद्यावती दुखी हो जाती। सारे दिन रह रहकर दुख उनकी बातों से व्यक्त होता। बताओ, इतनी जालिम है सरकार, डेढ़ पसली का गांधी बाबा इनका क्या बिगाड़े है जो मार उसे जेल में ठूस देवे है। ऐसे दिन उनकी भूख मर जाती, नाम को मुंह झुटाकर उठ जाती। हाँ, पान की नागा ना कर पाती। कोटे में रखे पानी के तमड़े में उनके पान के पत्ते पड़े रहते। सुबह छिद्दू पान दे जाता। विद्यावती कैंची से कतर कर एक पान की चार कतरन बना लेती। वे आले से पानदान लाती और उल्टे हाथ पर पत्ता रख सीधे हाथ की पहली उंगली से उस पर चूना कत्था लगाती, सुपारी का चूरा रखती और पीले तंबाकू की पांच पत्तियां। उनके सीधे हाथ की पहली उंगली कत्थे में से ऐसी रंग गई थी कि नहाने के बाद भी वह उजली ना होती। अखबार की तह खुली देखकर नत्थीमल का पारा सुबह ही चढ़ जाता। वे चिल्लाते, कितनी बार कही है मैंने, मोए ताजा अखबार दिया करो, एक कुंजरीन कचू समझ ना आए हैं। विद्यावती पिनक जाती, संभल कर बोला करो, अखबार पढ़ने की चीज खाए बे गिनाई, तुम्हें दाल दलहन का बाजार भाव पढ़ना रहता सो पढ़ लो ना, इनमें गाली देने की कौन बात रही। बात सही थी, लेकिन लाला जी को गलत लगती कि उनसे पहले घर में अखबार की तह खोल ली जाए। उन्हें विद्यावती में आ रहे बदलाव अजीब लग रहे थे। वह उनकी बातों का तार्किक जवाब देने लगी थी। उनके तेज दिमाग ने यह ताड़ तो लिया था कि अब यह पहले वाली पत्नी नहीं है जिसे वे फैल मचाकर बस में कर लें, लेकिन वे गांधी बाबा को इसका श्रेय देने के तैयार नहीं थे। उन्हें लगता यह भी कोई बात हुई, बेयर हमारी और काबूस जेल में बैठे गांधी बाबा का। सबसे पहले तो इसका चरखा समिति में जाना छूटना चाहिए। उन्हें तसल्ली थी कि विद्यावती का पैर इस हाल में नहीं था कि वह ज्यादा दूर चल फिर सके, लेकिन उन्हें कुछ एहसास था कि चरखा मथुरा के घर घर पहुंच चुका है। चरखे का चक्कर खत्म करना आसान काम नहीं था। उनके घर में पत्नी के हाथ के कते सूत के तीन चार खेस भी आ गए थे।
इधर कवि मोहन की वजह से घर में सबको चाय पीने की आदत पड़ गई थी। इंदु उठकर सबसे पहले चाय बनाती। अखबार के साथ चाय मिल जाने से लाला जी का दिमाग शांत होने लगता। वे पांचवें पृष्ठ की खबरों में डूब जाते। वाणिज्य खबरें बहुत ज़्यादा तो नहीं छपती थी, लेकिन इनसे बाजार की स्थिति का परिचय मिल जाता। गल्ला बाजार में एक दो रुपए की घट बढ़त सामान्यतः होती है। कभी अंग्रेज सरकार की आयात निर्यात नीति में फेरबदल के कारण बाजार औंधे मुंह गिरा की खबरें होती। कभी सराफा बाजार की ऊंच नीच में से समस्त बाजार और मंडी के भाव प्रभावित हो जाते। सोना चटका, चांदी लुढ़की, हापुड़ मंडी की ज़्यादा बिकवाली से दलहन वायदा औंधे मुंह गिरा जैसी खबरों को ध्यान से पढ़ते। लाला जी को अफसोस होता कि अखबार में बनी समाचार ज़्यादा क्यों नहीं छपते। पांचवा पन्ना पढ़ने के बाद वह पहले पृष्ठ पर आते। उसमें बड़े बड़े अक्षरों में कांग्रेसी नेताओं के समाचार छपते। देश के किसी न किसी नगर में आज़ादी के मतवालों पर पुलिस के लाठीचार्ज और जनता की गिरफ्तारी की खबरें आती। लाला जी चिंतित हो जाते। गांधी बाबा के चेलों की चले तो ये सारा बाजार ही फूक दे, ऐसे सिर फिरे हैं। कभी कभी वकील शर्मन लाल, लाला केशव देव, खेमचंद और ओम प्रकाश तिवारी के साथ लाला नत्थीमल मिल बैठते। ये सब उनके साथ आर्य समाज पाठशाला की प्रबंध समिति के सदस्य थे। इनमें शर्मन लाल सबसे शिक्षित और सचेत व्यक्ति थे। लाला केशव देव कहते, सुराजियों ने आजकल बड़ी अराजकता फैला रखी है। खेमचंद और नत्थीमल उनके समर्थन में सिर हिलाते। नत्थीमल कहते, उन्हें हम कुछ नहीं कहते, पर आए दिन बाजार बंद करवाना शरीफों का काम नहीं। ओम प्रकाश अग्रवाल जी, कभी बाजार से उठकर भी सोचो, इन नौजवानों की कुर्बानी देखो, लाठी गोली के आगे निहत्थे खड़े रहते हैं, दिन सड़क पर तो रातें जेल में बिताते हैं। नत्थीमल पछताते कि वे इन लोगों के बीच आ गए, यहाँ ना नफे की नुकसान की चर्चा होती है और ना ही महंगाई की। इस बार कवि मोहन अपना कुल सामान लेकर घर लौटा। लोहे का ट्रंक आधा कपड़ों से भरा था और आधा किताबों से। अलग से एक गत्ते की पेटी में भी किताबें थीं और बहुत सी पत्रिकाएं और कुछ अखबार। बहुत सा सामान तो वही था जो वह घर से ले गया था। एक नई चीज़ थी, एल्युमिनियम की बाल्टी, जिसमें रखकर कवि अपने चार छह बर्तन लौटा लाया था। तश्तरी, भगोना, दो चम्मच, चाय की छलनी और दो कटोरियाँ। विद्यावती ने कहा, ये बाल्टी तो बहुत हल्की है, कै दिन चलेगी? दो साल से तो मैं चला रहा हूँ, अभी साबुत है। कवि हंसा। घर में लोहे की भारी भारी बाल्टियां थीं जिन्हें उठाकर पानी भरने से हाथ थक जाते, चोट लगने का अलग खतरा रहता। जीजी तो अपने पैर के कारण बोझ उठा नहीं सकती थी। भग्गो और इंदु ही पानी भरती। गुसल खाने के दरवाजे पर एक ईंट की दहलीज थी जिसमें जिसे पानी कमरे में ना आए। एक बार भग्गो दहलीज से ठोकर खाकर गुसल खाने में गिरी। जमीन पर रखी टीन की साबुनदानी से उसके माथे पर चोट लग गई, जिसका निशान चौथ के चांद सा अभी भी दिखता था।
भग्गो ने कहा, इसी बाल्टी से पानी भरा करेंगे, है ना भाभी? हालांकि यह तय माना जा चुका था कि कवि मोहन दुकान पर नहीं बैठेगा। नत्थीमल बेटे के लौटने से प्रसन्न थे। उन्हें लगा जैसे घर का भार उन पर आधा रह गया। उन्हें भरोसा था कि कवि का एमए का नतीजा अच्छा आएगा। अपनी तरफ से उन्होंने दो विद्यालयों में बात कर रखी थी। साथ यह भी कहा था कि वह तो कॉलेज में पढ़ाना चाहे, स्कूल की नौकरी जाने कौन करेगो कि ना। कवि की वापसी से इंदु तो साक्षात कविता बन गई। उसके चेहरे पर रंग लौट आया, चाल में लचक। उसने आंगन से तुलसी दल लेकर अदरक तुलसी की चाय बनाई। सबने साथ बैठकर चाय पी, मटरी खाई। आगरे का पेठा और दाल मोठ भी खाई गई। जीजी की आदत थी चाय पीने के बाद प्याले की तली में चिपकी चीनी उंगली से निकालकर चाटती। आज उन्होंने ऐसा किया तो नत्थीमल बोले, भगवान इतो मीठो ना खायो करो, डॉक्टर ने मना की थी कि ना। डॉक्टर का बस चले तो मीठा ना खाओ को नो, पर डॉक्टर तो ऊत है, वैद्य जी ने तो मना ना कियो है। पेशाब की जांच डॉक्टर ने की थी, उसी में खराबी निकली है, वैद्य जी को मालूम। कवि चिंतित हो गया, जीजी को डायबिटीज हो गई है क्या, अब क्या होगा? जीजी बोली, तो फिक्र ना कर, ये तो मेरा मीठा बंद कराने के लिए बोलो करे हैं, बाकी इन्हें कोई फिक्र ना है जो इतने पीठ पर इतना बड़ा फोड़ो हो रहे हो, उसका इलाज ना कर बस मीठे के पीछे पड़ जावे हैं। डॉक्टर ने कहा था फोड़े फिंसी भी डायबिटीज से हो रहे हैं। जीजी उखड़ गई, जे कहो इलाज तो तुम्हें करवानो नहीं हो, सारो दोष मूड पर डाले हो। कवि ने बात बदलने की गरज से कहा, हमारे प्रोफेसर साहब के यहाँ चाय ऐसे नहीं बनती, ट्रे में बाकायदा चाय का पानी, दूध, चीनी अलग अलग आती है, जिसे जितनी चाहिए उतनी ही बनाए। तो पत्ती रंग कैसे छोड़ेगी? इत्तू इंदु ने पूछा। बिल्कुल छोड़ेगी, केतली में चाय की पत्ती डाल दो, ऊपर से खौलता पानी, फौरन उसे रुई की टोपी से ढक दो। दूध दानी में गर्म दूध डालो और चीनी दानी में चीनी। बेबी और भग्गो अभी तक बैठी रिब्बन से खेल रही थी। अचानक भग्गो ताली बजाने लगी। लो बोलो, चाय को भैया जी टोपी पहनाएंगे? टोपी नहीं, उसे टिकौजी कहते हैं। कागज ला तो काट कर दिखा दो। हमें नहीं देखना, आज अभी भी छत पर चलें। जीजी ने घुड़का, टांग तोड़ दूंगी जो छत पर गई, बैठ यहीं पर। भग्गो का मूड खराब हो गया। सभी को कुछ अरसे पहले हुई दुर्घटना कसक गई, सिवाय कवि के। कवि को पता ही नहीं था। इंदु ने डर के मारे बताया नहीं कि पति एक दो दिन को आते हैं, घर के बखेड़े सुनकर उनका ध्यान ही बटेगा। मुन्नी कुछ हफ्तों की थी, शायद छह। इंदु ने सुबह से के काम से खाली होकर मुन्नी के बदन पर तेल मला और दूध पिलाकर छत पर खटोले पर लिटा दिया। थोड़ी देर में नहला देगी। अभी उसे दोपहर की कच्ची रसोई बनानी थी, जिसका ज्यादा झंझट होता था। उसने सोचा जल्दी से अंगीठी सुलगाकर दाल का अधन चढ़ा दे। उसने पास खेलती भग्गो से कहा, भग्गो बीबी तुम जरा मुन्नी का ध्यान रखना, मैं अभी दो मिनट में आई। चौके में इंदु को पांच मिनट से ज्यादा लग गए। जब वह दोबारा पहुंची तो क्या देखा कि खटोले पर बिटिया तो है ही नहीं। इंदु के मन में आया कि भग्गो कितनी बेअकल है, नंग धड़ंग मुन्नी को गोदी में लेकर बाहर निकल गई। उसने नीचे मुंह पर आवाज लगाई, भग्गो बीबी।
भग्गो अंदर के कमरे में आई, भाभी जीजी ने मुझे चने पीसने को बुला लिया। तो मुन्नी कहाँ है? वहीं तो होगी। भग्गो बोली, हे राम, मुन्नी तो यहाँ नहीं है। थोड़ी देर में छत पर भगदड़ मच गई। मुन्नी कहाँ है, मुन्नी कहाँ गई? सब एक दूसरे के हैरान हो गए। सैतालीस दिन की छोरी ना बोले ना चले, कहाँ गई? इंदु पगलाई सी घर भर में डोल रही थी। है उसके तन पर ना कपड़ा ना गहना। किसके मन में क्या आई, कौन उठा ले गया? जीजी ने तभी इधर उधर नजर दौड़ाई। सामने के तिमंजिले मकान की पतली मुंडेर पर एक बंदर धीरे धीरे चला जा रहा था। उसने मुन्नी को पेट से चिपका रखा था। इंदु बुक्का फाड़कर रो पड़ी। हे हनुमान जी, ये कौन सी परीक्षा ले रहे हो जो जरा छूटी तो खम से गिरेगी? तिकने से हाय कोई मुन्नी को बचाओ। पड़ोसी की रामा मौसी ने कहा, हे ये तो बहुत बुरी भाई, पर यही सोचो साक्षात भगवान आकर ले गए बिटिया को। यही जन्म में तुझे मोक्ष मिल गया और की चाहे। इंदु रोते रोते बोली, मोक्ष का मैं क्या करूंगी, मोए मेरी मुन्नी दिलाए तो कौन जाने कौन बंदर बायु बुड़का फारक दे पटक दे ओझल हो जाए। हाय मुन्नी, अब गिरी तब गिरी। अब तक आस पड़ोस की कई औरतें इकट्ठी हो गई। लाल मुंह वाले बंदर के लिए तरह तरह के लालच सुझाए गए। कलाकंद मंगाए के दोनों खटियालों पर रख दो, हनुमान जी मुन्नी दे जाएंगे, दोनों ले जाएंगे। एक ने कहा, जे मुन्नी पटक कर भाजे तो ए होए भी सकत है, का पता कौन दशा करे। एक औरत ने कहा, ऐसा करो अपनी मटर माला उतार कर हनुमान जी को दिखाओ, बंदरों को माला पहरावे का शौक बड़ा शौक होता है, का पता मुन्नी को कलेजे से चिपका कर आ जाए और मटर माला ले जाए। इंदु कोठरी में मटर माला निकालने को भागी। तब तक नत्थीमल भी खबर पाकर आ गए। मोहल्ले में शोर हो गया, लाला नत्थीमल की देवती को बंदर ले भागा और तीन तिकने की मुंडेरिया पर बैठा है। लोग गली में इकट्ठे होने लगे। बंदर अब कूद कर दो मंजिलों के बीच की पतली सी पटिया पर चलने लगा। फिर वह कोने तक जाकर नुकीले कोने के मोड़ पर बैठ गया। बच्ची को उसने पेट पर से हटाकर वहीं लिटा दिया। मुन्नी मर गई। हे भगवान! इंदु चीत्कार कर उठी। तकरीबन सात आठ छत पार दो लड़के सवेरे से पतंग उड़ाने में मशगूल थे। सियाने थे पर काम में लगे बंधे नहीं थे। इंदु की चीत्कार से उनका ध्यान बटा। छत से नीचे गली पे नजर डाली तो काफी लोगों का मजमा दिखाई दिया। बंदर बच्चा हाय तौबा देख सुनकर समझ गए क्या हुआ है। बस वे डोर लटाई फेंक कर उधर चल दिए। उनमें से एक लपक कर घर से केला ले आया। बंदर दांत निपोड़ता हुआ आगे आया। लड़का केला दिखाते हुए दूसरे कोने तक ले गया, फिर उसके आगे मुंडेर पर केला रख दिया। बंदर उचक कर मुंडेर पर आया और इंसानों की तरह केला छीलकर खाने लगा। मुन्नी वह निचली मुंडेर के कोने पर पड़ी थी। दूसरा लड़का बांस का आसरा लेकर छत पर से मुंडेर के नीचे उतर गया। वह इतनी भी जगह नहीं थी कि एक पैर टिका ले, पर जान पर खेल गया छोरा। उसने मुंडेर की पतली जगह के दो कोनों पर बांस टिकाया। टिकने के बाद भी बांस थर थर कांप रहा था।
बिल्कुल नट की तरह वह छोरा बांस पर पैर धरकर आगे बढ़ा और एक हाथ से बच्ची को उठा लिया और दूसरे हाथ से मुंडे साधे वह ऊपर चढ़ने का जतन करने लगा। तब तक लोगों ने आकर उसके हाथ से बच्ची को लपक लिया और बग, बगल दे देकर छोरे को ऊपर उठा लिया। उसका साथी तब तक बंदर को खदेड़ चुका था। लोगों ने छोरों की खूब पीठ थपथपाई। इन्दु को कोई होश ना था वह क्या कर रही है। मुन्नी मुन्नी पुकारती वह सारी भीड़ को चीरती हुई गई और बच्ची को झपटकर कलेजे से लगा लिया। बेबी भी माँ के पास जाने को मचलने लगी। जीजी ने तेज आवाज में कहा, बहू अपनी छत पर आओ। बड़ी खैर हुई, बंसी वाले बिटिया लौटा दी कहते हुए भीड़ तितर बितर हो गई। इंदु ने कई बार इधर उधर ताका, एक बार नजर पर उन लड़कों को देखना सिहाना चाहती थी जो उसकी बच्ची के रक्षक बनकर आए थे, पर लड़के वहां दिखाई नहीं दिए। इंदु बच्ची को छाती से चिपकाए चिपकाए नीचे उतर गई। छाती में दूध घुमड़ रहा था। कमरे में दीवार की तरफ मुंह करके उसने स्तन मुन्नी के मुंह में लगा दिया। कुछ देर बाद उसकी एकाग्रता सास ससुर के बीच बहस के तेज स्वर से भंग हुई। बीच में सिटपिटाई हुई बग्गो खड़ी थी। जीजी ने छत पर नीचे आते हुए कहा, जाने कौन छोरे रहे, बड़े हिम्मती जवान निकले। बग्गो बोली, जीजी आचार्य जी खादी बेचते हैं, उन्हीं का छोटा भाई था केले वाला छोरा, दूसरे को मैं ना जानू कौन है। पीछे से नत्थी मल ने बेटी के सिर पर एक चपेट मारी, तू क्या नगर नाइन है? जीजी ने कहा, कान खोल कर सुन ले भग्गो, कल से तेरा छत पर जाना बंद। आज बहू जैसी भागती डोली हमें पसंद ना है, नंगे सिर उघाड़े बदन सारी खलकत के सामने बावली सी रोए हंसे, भले घर की औरतों के लक्षण नहीं है ये। मुन्नी दहशत के मारे सो गई थी। इंदु दूसरे कमरे में आई। जीजी उसे देखकर चंडी बन गई। बोली, बहुत हो चुकी आज की नौटंकी, तुझे लपक कर छत फलाने की जरूरत क्या थी? आने दे बबू को आगरे से, उसे बताऊंगी मुन्नी को कमरे में तेल मलने में कौन हरज होता है, पर नहीं, छत पर जाना है। जब तेरा कमरा तिकने पर किया तब भी तूने भतेरी फैलाई मचाई कि नहीं, क्यों वहां नहीं रहना? नत्थीमल, सारी गलती तुम्हारी है। तुम जो ये औरतों की मीटिंगों में बेटी को लेकर जे जाती हो ना, उससे सबकी शर्म खुल रही है। तुम सीधे घर पर बैठो, बहू बेटी भी बैठे। तुम्हें तो बस मैं ही बुरी लागू हूँ, मेरा निकलना तुम्हें बुरो लगा है। मेरी इतनी उम्र गई, ना कहीं गई ना आई। मैं तो या तो चूल्हे की लकड़ियों में होम हो जाती या गांधी बाबा की सीख कानों में पड़ गई। नत्थीमल ने फैसला लिया, बड़ी आई गांधी बाबा की मनौती, जहां जाना है कल ली जाए कल लिया, भगवती सियानी हो रही है, वो तेरे फक्का मारती नहीं रोलेगी। लाला जी को पता था। पैरों से लाचार विद्यावती अकेली कहाँ जाएगी।